फॉलो कीजिए हमारे फेसबुक पेज को और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को टेक्निकल सब्जेक्ट और टेक न्यूज़ के वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
Hello everyone, in this particular lecture we are going to discuss about data reduction. Data reduction हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में भी समराइज्ड फॉर्म में डिफाइन किया हुआ है, लेकिन यहाँ पर हमने थोड़ा सा इसको डिटेल आउट किया है with particular some of the factor that involves in data reduction. अगर हम डेटा रिडक्शन की बात करें तो हम ये कहेंगे कि it is it can be treated as a reduced form of data that can be represent in any of the form. जो फॉर्म रिप्रेजेंटेशंस हैं वो हमने यहाँ पर शो किया हुआ है। आइए डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। It can be applied to obtain a reduced representation of the data set, जो अभी हम बात कर रहे थे, reduced representation of data set that is much smaller in volume, closely maintain the integrity. Integrity मतलब कि जो डेटा है वो हमारा एक कंसिस्टेंट फॉर्म में है, उसमें कोई भी इनकंसिस्टेंसी या कोई भी रिडंडेंसी टाइप का कुछ उस डेटा के अंदर नहीं, यानी कि हम अगर हम शॉर्ट फॉर्म में बोलें कि हमारा जो डेटा है वो एक क्लीन फॉर्म में है, तो that maintain the integrity of the original data, जो मेंटेन करे इंटीग्रिटी ओरिजिनल डेटा की, जो हमारा ओरिजिनल डेटा है। अब यहाँ पर कुछ हमने पॉइंट्स लिए हैं that involves in data reduction. आइए वन बाय वन इसको कवर कर लेते हैं। पहला है Data Cube Aggregation. हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में आप देखेंगे डेटा हमने एग्रीगेशन की बात की थी, एग्रीगेशन ऑपरेशन की बात किया था। यहाँ पर हमने एग्रीगेशन ऑपरेशन की अगर हम बात करेंगे तो हम कहेंगे it maintains या it forms data cubes. हमने जो लास्ट लेक्चर में जो पर्टिकुलर टॉपिक कवर किया था वो हमने एक पर्टिकुलर टॉपिक, ये एग्जांपल हमने कोट किया था उसके अंदर, वो क्या था कि ये हमारा डेटा है, ये हमारा क्वार्टरली डेटा है किसी ऑर्गेनाइजेशन का सेल्स का डेटा, जो कि हम क्लब कर रहे हैं ईयर वाइज, यानी कि एनुअली हम लोग क्लब कर रहे हैं। यहाँ पर आप क्वार्टरली देखिएगा, ईयर टू थाउजेंड में क्या था, थ्री में क्या था, ये क्वार्टर्स हैं, वन टू, यहाँ पे हमने दो ही बनाए हैं, आप रेस्ट ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो डेटा है हमने उसको क्लब किया एनुअल डेटा में, तो that is the aggregation functions we are applying to this particular quarter from year two thousand four, three, two, जो भी हमने ईयर लिया है, and club it at the annually aggregation operation perform करके। या हम जो क्यूब्स की बात कर रहे हैं, आप क्यूब्स देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमारा डेटा है टू थाउजेंड थ्री का, टू थाउजेंड फोर का, टू थाउजेंड टू का, टू थाउजेंड थ्री का एंड टू थाउजेंड फोर का डेटा हमने लिया हुआ है। यहाँ पर आप देखिएगा ए, बी और सी तीन पार्टिकुलर डिवीजन हमने किए हैं कि अगर यहाँ पे हमने लिखा है फाइव एटी सिक्स, यानी कि हमारे जो फ़ोन है वो फाइव एटी सिक्स भी के हैं, पीसी हमारे सेवन फिफ्टी हैं और रेस्ट कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम या कुछ भी, एक वन फिफ्टी ले लिया हमने, एक हमने ले लिया फिफ्टी। तो टू थाउजेंड टू में सेक्शन ए में ये है, दो हज़ार तीन में सेक्शन बी में हम इसके अंदर और डाल सकते हैं एंड सो ऑन। तो it forms a particular cubical form that applies after या that transformed after aggregation operation. तो ये हमने पर्टिकुलर एग्रीगेशन ऑपरेशन इसके अंदर लगाया है टू फॉर्म डेटा क्यूब्स। तो ये हमारे डेटा क्यूब्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम, नेक्स्ट है हमारा attribute subset selection. Attribute subset selection की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मैंने दो पर्टिकुलर सिलेक्शन लिए हैं, एक लिया है मैंने फॉरवर्ड सिलेक्शन, एक लिया है मैंने backward selection. Attribute subset selection का मतलब ये है कि we had to find out that particular attribute जिस पे हमें काम करना है या जो हमारे डेटा के लिए रेलेवेंट है। तो यहाँ पे हमने एक फॉरवर्ड लिया है, एक बैकवर्ड लिया है। यहाँ पर आप देखेंगे ये हमारा पर्टिकुलर एट्रीब्यूट है सारे, ए वन से लेकर ए सिक्स तक एट्रीब्यूट्स हैं। यहां पर भी ए वन से लेकर ए सिक्स तक एट्रीब्यूट है। यहां पर हमने फॉरवर्ड सिलेक्शन लगाया है, यहां पर हमने बैकवर्ड सिलेक्शन लगाया है। अगर हम फॉरवर्ड सिलेक्शन की बात करेंगे तो इनिशियली आप देखिएगा, इनिशियली ये खाली है, जो हमारा डेटा सिलेक्शन है वो हमारा डेटा सेट है वो हमारा खाली है। अब हम क्या कर रहे हैं, जो एट्रीब्यूट्स हमें ए वन से लेकर ए सिक्स तक जो भी एट्रीब्यूट्स हैं वो एट्रीब्यूट्स हमें चाहिए, उनमें से कौन सा रेलेवेंट लगता है हमें एक से लेकर छह तक में, तो हमें एक से लेकर छह तक में ए वन एट्रीब्यूट लगता है जो रेलेवेंट है। फिर हम नेक्स्ट स्टेप पे चले, अब हमें लग रहा है ए फाइव रेलेवेंट है। नेक्स्ट अगर हम चलेंगे तो हमें लगेगा ए सिक्स एलिमेंट है। तो initially our data set is empty. फिर हम कंपैरिजन करेंगे about one to six attribute का जो एग्जांपल लिया है उसमें जो भी हमें रेलेवेंट लगेगा हम उसको डालते जाएंगे एंड सो ऑन। ऐसे अगर हम बैकवर्ड सिलेक्शन में देखें तो इनिशियली हमारे पास ये डेटा सेट है। अब हमने क्या रखा है कि जब हमने ऑपरेशन परफॉर्म किया है तो हमने सारा डेटा सेट रखे हैं। अब हम क्या कहेंगे, जो हमें रेलेवेंट नहीं लगता हम उसको हटा देंगे। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा है ये हमारे पास पूरा सेट था, अब हमने क्या किया ए वन, ए थ्री और ए सिक्स ही लिखा है, बाकी जो भी रेस्ट ऑफ the elements हैं वो हमें हमारे डेटा के हिसाब से सही नहीं है, जो हमारे लिए इरेलीवेंट है फिलहाल के लिए, तो हमने उसको रिड्यूस फॉर्म में कर दिया है। अब हो सकता है इसकी भी कोई नेक्स्ट फॉर्म हो जहां पर हम ए सिक्स हटा दें, ए वन और ए थ्री ले लें, तो that depends. Next जो है that is dimensionality reduction. इसमें क्या है, it applies so as to obtain a reduce और कंप्रेस्ड रिप्रेजेंटेशन। कहने का मतलब है जो डेटा है वो हमारा कंप्रेस्ड फॉर्म में है, either delivering to the original data. हमने क्या किया, हमने उसको कंप्रेस फॉर्म में किया और डेटा रिडक्शन की बात की। फॉर एग्जांपल अगर हम इसमें देखें, it includes lossless and lossy, lossless data और लॉसी डेटा। लॉसलेस क्या है? एज the name indicates, अगर हम लॉसलेस की बात कर रहे हैं तो हम ये कहेंगे कि जो अगर हम जो हमारे कंप्रेस फॉर्म में डेटा है, अगर हम उसे रिट्रीव करें ओरिजिनल फॉर्म में तो कोई भी डेटा का लॉस नहीं हुआ है, that is lossless. यानी कि कंप्रेस फॉर्म में भी वही था, जब हमने उसको अनकंप्रेस किया तो भी हमें original data without any decrement of any of the attribute, any of the value, हमें डेटा रिट्रीव हो गया, वही डेटा, तो that is lossless. अगर हम लॉसी डेटा के बारे में बात करेंगे तो जो हमने कंप्रेस फॉर्म को अनकंप्रेस किया है, हमने हो सकता है कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज उसमें से हट गया हो या वॉश आउट हो गया हो जब हमने उसको अनकंप्रेस्ड किया, ठीक है, तो that is lossy. तो उसमें दो फैक्टर्स आपके काम आएंगे, that is lossy और that is lossless. Next जो हमारा फैक्टर है वो है न्यूमरोसिटी रिडक्शन। न्यूमरोसिटी रिडक्शन में अगर हम बात करेंगे तो हम ये कहेंगे कि अपने डेटा को हम किसी अल्टरनेटिव डेटा रिप्रेजेंटेशन से चेंज कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल देख लेते हैं, where data are replaced और एस्टिमेटेड बाय अल्टरनेटिव, जिसकी हमने बात किया है। Smaller data representation, it include histogram, clustering. Clustering वगैरह हम ऑलरेडी काफ़ी एक्सप्लेन कर चुके हैं तो हम उस पर नहीं गए हैं। हमने यहाँ पर एक टर्म लिया है हिस्टोग्राम, तो हमने हिस्टोग्राम का एक एग्जाम्पल जरूर कोट किया है। यहाँ पर आप हिस्टोग्राम देख लीजिए कि हिस्टोग्राम कैसे बनता है हमारा। अगर हम हिस्टोग्राम की बात करें तो ये हमारे पास एक टेबल है, एग्जाम्पल एग्जाम्पल है हमारा, एग्जाम्पल ऑफ हिस्टोग्राम आप इसको कह सकते हैं। अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास एक क्लास इंटरवल्स हैं और फ्रीक्वेंसी है। तो दस से बीस, यानी कि हम ये कहेंगे दस से लेकर उन्नीस तक, बीस को हम नहीं लेंगे, क्यों? Because जो नेक्स्ट आ रहा है वो आपका आ रहा है बीस से, ठीक है, तो बीस से आ रहा है तो दस से लेकर उन्नीस तक कितने पेन बिके हैं आपके? पंद्रह। बीस से लेकर उनतीस तक कितने पेन बिके हैं? बीस, एंड सो ऑन। तो लास्ट वाले जो डिजिट है दस से तीस, दस से बीस है या बीस से तीस है, तो उसमें हम दस से उन्नीस लेंगे। तो ये हमारा एक हिस्टोग्राम है जो हमें हमने बनाया है ऑलरेडी। तो इसमें जो रेंज लेंगे जिस हिसाब से ये पाँच, दस, पंद्रह हमने लिया है, ये हम कैलकुलेट कर सकते हैं मैक्सिमम और मिनिमम। मिनिमम हमारा पाँच है और मैक्सिमम हमारा थर्टी है, तो इस हिसाब से हम उसको प्लॉट कर सकते हैं with Y and X axis. यहाँ ये वाई एक्सिस है, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ठीक है। तो अब पहला वाला ले लीजिए ten to twenty fifteen, ten to twenty जो फिफ्टीन है ये फिफ्टीन पर आ गया, ये हमने एक हिस्टोग्राम प्लॉट कर दिया है यहाँ पर। दूसरा क्या है, ten twenty to thirty twenty है, ट्वेंटी टू थर्टी हमारा ट्वेंटी है तो ट्वेंटी पे हो गया। नेक्स्ट है हमारा थर्टी टू फोर्टी, फोर्टी यहाँ पर थर्टी पे आ गया। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से ट्वेंटी फाइव आ गया। और लास्ट हमारा फिफ्टी से सिक्सटी जो अगर रेंज है तो वो हमारे फाइव है, तो हमने इसको फाइव ले लिया। तो इस तरीके से हमारा एक हिस्टोग्राम रिप्रेजेंटेशन हुआ with respect to this particular class intervals.
ठीक है फ्रेंड्स, लास्ट जो टॉपिक है वो हमारा concept hierarchical generation. As you already know, अगर हम हिरारिकल रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं तो हम ये कहेंगे कि root node and their childs. अगर यहाँ पर भी हम देखें तो हमने यही लिया है, एक रूट नोड लिया है। मान लीजिए हमें बाइफर्केशन करना है कि किस हिसाब से हमारा डेटा स्कैटर्ड है या सेल्स का डेटा जो भी हमने लिया है with respect to a particular product, तो हमने लिया है hundred dollar sorry zero dollar से लेकर थाउजेंड तक। तो यहाँ पे हमने एक बनाया जीरो से two hundred dollar, two hundred से फोर हंड्रेड डॉलर, इसको हम और एक्सीड कर सकते हैं अप टू थाउजेंड डॉलर। जैसे फॉर एग्जांपल हमने ले लिया, थर्ड वाला हमने ले लिया फोर हंड्रेड से फोर हंड्रेड डॉलर से थाउजेंड डॉलर। ठीक है, तो इस हिसाब से रिप्रेजेंटेशन। अब इसको हम बाइफर्केशन कर सकते हैं, ये एज ए पेरेंट ट्रीट होगा और नेक्स्ट उसके चाइल्ड ट्रीट होंगे। तो एक ट्री बेस्ड फॉर्म हम इसको बोल सकते हैं for representing our particular data. तो ये था हमारा डेटा रिडक्शन, जिसके हिसाब से हमने पांचों पैरामीटर्स के जो भी हैं वो हमने इसमें कवर करें। I hope concept clear है। अगर आपका कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट्स में लिख के पूछ सकते हैं, और आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो please subscribe the channel. Thank you for watching this video.